इस एपिसोड का मुख्य उद्देश्य है अन्य लोकतांत्रिक देशों में आरक्षण प्रणाली को देखना। हम चार एपिसोड सीरीज करेंगे चार अलग देशों पर, अमेरिका, साउथ अफ्रीका, मलेशिया और ब्राजील। हम अमेरिका से शुरुआत करते हैं इस एपिसोड में। आरक्षण स्वतंत्र भारत के 70 सालों में सबसे ज्वलंत समस्या, एकदम दिल जला देने वाला मुद्दा है। जिया जले जा जले जब आप और मैं आरक्षण की बात करें, अरे वाह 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 वाह, क्योंकि काफी बैर हो जाता है इस मुद्दे से, तो आप और मैं एकदम एस आर के स्टाइल शुरुआत में ही दिल से बैर को जरा निकाल देंगे। एकदम सरल परिभाषा देखें तो आरक्षण एक कोटा आधारित प्रणाली है जिसके तहत कॉलेजेस और नौकरियों में सीट्स रिजर्व की जाती है और चुने जाने की प्रथा में विशेष प्रावधान दिए जाते हैं उन समुदाय के व्यक्तियों को जिनके साथ ऐतिहासिक रूप से भेदभाव हुआ है। इसका उद्देश्य यह भी है कि समाज के हर समुदाय का बेहतर प्रतिनिधित्व हो सामाजिक संस्थानों में, समानता और सामाजिक न्याय के आधार पर एक समाज की आशा में, जिसकी कल्पना डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर और अन्य संविधान निर्माताओं ने की थी। भारत में अभी तक यह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए है। बिना किसी भेदभाव के सभी नागरिकों को प्यार करना एक राज्य का कर्तव्य है। ऐसा प्यार जो तब्बू को अमिताभ बच्चन के लिए था चीनी कम फिल्म में, या श्रीदेवी को था अदृश्य मिस्टर इंडिया के लिए। Rest in power Sridevi, rest in power. इस एपिसोड का मुख्य उद्देश्य है अन्य लोकतांत्रिक देशों में आरक्षण प्रणाली को देखना। हम चार एपिसोड सीरीज करेंगे चार अलग देशों पर, अमेरिका, साउथ अफ्रीका, मलेशिया और ब्राजील। हम अमेरिका से शुरुआत करते हैं इस एपिसोड में। पहली बात तो क्योंकि ऐसा कचरा बहुत फैला है यार ऑनलाइन, जो कि साबित करता है कि हम सही में कुएं के मेंढक हैं, यहीं उपडुबकियां मारते हैं यहीं पर। एक बार तो यार गूगल कर लेते ऐसी बकवास फोटो फैलाने से पहले। है किस लिए ये स्मार्टफोन तुम्हारी जेब में? सेल्फी खींचने के लिए? ओ हाँ हाँ, सेल्फी खींच लेते हैं इस एपिसोड की, एक सेल्फी तो बनती है यार। या केवल ऐसी पक्षपात भरी बकचोदी के लिए? जी हाँ, अमेरिका में भी आरक्षण जैसी नीतियां हैं ब्लैक्स, हिस्पैनिक, महिला और ट्रांसजेंडर्स के लिए, कॉलेजेस और नौकरियों में बेहतर प्रतिनिधित्व के लिए। हमारे देश में तो ऐसे लोग हैं जो प्यार के बीच आ जाते हैं हमेशा, जैसे कि लड़की का बाप और, और मोगैम्बो। वैसे ही है ये एंटी Reservation ट्रोल जो गलत जानकारी देकर राज्य और नागरिकों के बीच आ जाते हैं। दूसरी बात हम यह भी देखेंगे कि ऐसी खास पॉलिसीज कैसे आई अमेरिका में, उनकी सफलता का राज, और हम क्या सीख सकते हैं भारत में आरक्षण पॉलिसीज को बेहतर तरीके से लागू करने के लिए। क्या कहा, क्या कहा, क्या आवाज आई पीछे से? इस ट्रंप की अमेरिका से कुछ नहीं सीख सकते आप। अरे बिल्कुल सीख सकते हैं यार, ट्रंप भी व्हाइट हाउस के कुएं में बैठा एक मेंढक है। कौन सुनता है इन बेवकूफ मेंढकों की?
अमेरिका में आरक्षण की या जैसे कि वहाँ कहते हैं अफर्मेटिव एक्शन यानी सकारात्मक कदम की शुरुआत 1964 से लगाई जा सकती है, जब तब के राष्ट्रपति लिंडन बी जॉनसन ने सिविल राइट्स एक्ट को कानून में तब्दील किया। अमेरिका की स्वतंत्रता के 188 साल बाद। असल में 1950 के दशक के नागरिक अधिकार आंदोलन में जो नस्ल संबंधी असमानताओं पर सार्वजनिक बहस और आलोचना हुई, उसी से ही सरकार पर दबाव पड़ा। अगर बाबा साहब अंबेडकर ने यहाँ Dalit को ऑर्गेनाइज किया तो वहाँ मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने अमेरिका को जगाने की मुहिम छेड़ी। जाग जाओ अमेरिका, सफेद लोगों के वर्चस्व का समय खत्म हो चुका है। We blacks also have rights. एक नई किताब के अनुसार जब ब्लैक किंग जूनियर व्हाइट राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी से मिले, तब ही सिविल राइट्स एक्ट का आधार रखा जा चुका था।
The Negro baby born in America today, regardless of the section of the state in which he is born, has about one half as much chance of completing a high school as a white baby born in the same place on the same day. One third as much chance of completing college.
In far too many ways, American Negroes have been another nation, deprived of freedom, crippled by hatred, the doors of opportunity closed to hope.
I have a dream that one day every valley shall be exalted. And every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. This is our hope. This is the faith that I go back to the South with. Faith. We will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day.
इस अधिनियम ने संस्थाओं में नौकरी पर रखने, प्रमोशन देने या निकालने में नस्ल और लिंग के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाई। उसके बाद से अभी तक कई आधिकारिक आदेश आ चुके हैं जिसका पालन करते हुए केंद्रीय, राज्य और स्थानीय संस्थाओं ने अनिवार्य और स्वैच्छिक दोनों किस्म की नीतियों को लागू करा है, सबको समान अवसर प्रदान करने के लिए और अल्पसंख्यकों और महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व देने के लिए। भारत में तो धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षण की कोई चर्चा तक नहीं है, जबकि महिला आरक्षण बिल संसद में सदियों से फंसा हुआ है।
और ये है हमारी हिपोक्रेसी या कहे पाखंडता नंबर एक। ऐसे ही इस एपिसोड के दौरान हम गिनती करते रहेंगे पाखंडताओं की, क्योंकि बहुत सारी हैं ना हमारे देश में। मुद्दा एक और पाखंडता अनेक। अरे बहुत ना इंसाफी है रे सांबा, बहुत। अमेरिका में ऐसा नहीं हुआ कि एक नीति बनाई गई और फिर चलो भाई साहब गद्दे लगा और सो गए। नहीं, उठ जाओ, उठ जाओ, सब उठ जाओ यार। 1964 के अधिनियम के तहत इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी कमीशन यानी समान रोजगार अवसर आयोग, एक स्वतंत्र एजेंसी का गठन हुआ इस कानून को स्थापित करने के लिए। इस संस्था का काम यह देखना है कि रोजगार प्रथाओं में भेदभाव रोकने की नीतियों को ढंग से लागू किया जा रहा है या नहीं। जी हाँ, कानून का ढंग से लागू होना यानी इंप्लीमेंटेशन, जो कभी नहीं देखा जाता भारत में, मैंने तो कभी नहीं देखा। अनुसूचित जातियों, पिछड़ी जातियों, अल्पसंख्यकों, महिलाओं के लिए बनी राष्ट्रीय आयोग एकदम शक्तिहीन है भारत में। केवल अत्याचारों की घटनाओं को रिकॉर्ड करना या मीडिया को बाइट देना, यही काम रह गया है उनका। केवल बकचोद बिल्ली की तरह बक बक करा लो हम भारतीयों से, ना एक्शन लेने की पावर है, ना एक्शन लेने में यकीन रखते हैं हम। यहाँ लोग नकली जाति प्रमाण पत्र तक बनाते हैं, आरक्षण का पूरा कोटा भरा तक नहीं जाता। कोई एजेंसी नहीं है यहाँ जो 50% से कम के इस आरक्षण की इंप्लीमेंटेशन को देख सके। तो हुई ये हमारी पाखंडता नंबर दो। जैसे जैसे समाज में उन्नति हुई, अमेरिकी सरकार ने इस एजेंसी को और ताकत देते हुए जांच प्राधिकरण बनाया। ये शिकायतें लेकर जांच कर सकती है और कर्मचारियों और मैनेजमेंट के बीच सुलह तक करा सकती है। ये अमेरिकन कमीशन नियोक्ता को दंडित भी कर सकती है, नॉर्मल कंपनसेशन से लेकर कठोर कदम तक, भेदभाव के स्तर के हिसाब से। इसकी स्वतंत्र प्रकृति और व्यापक शक्ति बेहद ही गजब की बात है। एक और दिलचस्प बात है कि 1970 के दशक से ही निजी नियोक्ता या प्राइवेट सेक्टर ने खुद ही नीतियां बनाई ताकि कार्यस्थलों में विविधता हो। और फिर से कहूंगा, खुद बनाई बिना फोर्स के, क्योंकि विविधता से ही हम समग्र विकास की ओर बढ़ सकते हैं। इन निजी क्षेत्र की नीतियों के खिलाफ अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट में केस दायर हुआ और कोर्ट ने कहा कि निजी क्षेत्र चाहे तो अपनी तरफ से सीटों को आरक्षित कर सकता है अश्वेतों और अन्य ऐतिहासिक रूप से उत्पीड़ित श्रमिक समूहों के लिए। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी केस में इसी तर्क पर नौकरियों में अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण कायम रखा था। पर इस लिबरलाइज्ड, ग्लोबलाइज्ड और कॉर्पोरेटाइज्ड इंडिया के अब निजी क्षेत्र में आरक्षण को राजनीतिक बहस में कभी स्थान तक नहीं मिला है। तो हुई ना ये हमारी पाखंडता नंबर तीन।
आप देख ही सकते हैं कि बिना विविधता के निजी क्षेत्र में क्या होता है। सोचिए सोचिए क्या है आजकल News में। अरे स्कैम्स और क्या, ललित मोदी, नीरव मोदी और ये किंगफिशर के विजय माल्या, छू मंतर देश से। Bye bye private sector, bye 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 bye. आरक्षण पर आधारित विश्वविद्यालयों में दाखिले की नीतियां सबसे ज्यादा विवाद में रही हैं अमेरिका में भी। एकदम कोटा आधारित दाखिलों की नीति नहीं है वहां, एक समग्र नीति है जिसमें बहुत सारे फैक्टर्स में से नस्ल एक कैटेगरी होती है। इन नीतियों के खिलाफ भी काफी केसेस अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट में जा चुके हैं, खासकर पिछले दो दशक में राष्ट्रीय स्तर पर मुद्दे तक बन चुके हैं। पर हर केस में कोर्ट ने शिक्षा संस्थानों में विविधता के हक में ही फैसला सुनाया है। इनमें से अधिकांश मामले सफेद छात्रों द्वारा दायर किए गए, जिसमें उल्टे भेदभाव का आरोप लगाया गया, जबकि अल्पसंख्यक समुदाय के स्टूडेंट्स यह दावा करते हैं कि वह हमेशा से ही बराबर की मेहनत करते आए हैं।
I hope the court rules that a student's race and ethnicity should not be considered when applying to the University of Texas.
Seeing as race is, is probably one of the least parts of the holistic review process, I feel like it's it's harping on the wrong, on one of the things that, on the easiest thing that she could have she could have went against.
To hear people saying that um, some of us Latinos got in here easily and the only reason we got in here is because of our race, that's really disappointing. We worked just as hard as anyone else did to get here to
American court के यह निर्णय इस चेतावनी के साथ आए हैं कि दाखिले की हर नीति को अलग-अलग ढंग से देखा जाएगा और हर नीति को स्पष्ट रूप से यह दर्शाना पड़ेगा कि उसकी जरूरत अति आवश्यक है। खासकर इस समय कॉलेज दाखिलों में इन सकारात्मक नीतियों का समर्थन करना काफी महत्वपूर्ण है अमेरिका में, क्योंकि उनका एक नया दुश्मन आ चुका है समाज में। जी हाँ, अमेरिका के इतिहास का सबसे महान राष्ट्रपति, सही पहचाना आपने, और कोई नहीं, वो है डोनाल्ड ट्रंप। और जिस चीज का भी वह विरोध करे वह डेफिनेटली अच्छा होगा, बिना किसी डाउट के मैं कह सकता हूं। भारत में भी सुप्रीम कोर्ट ने भी उच्च शिक्षा में OBC के लिए 27% आरक्षण सही ठहराते हुए क्रीमी लेयर को बाहर रखा। तो आर्थिक क्राइटेरिया तो है ही आरक्षण में यार, कास्ट के साथ। कोर्ट ने लगातार सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन शब्दों का इस्तेमाल किया है, तो क्यों बार-बार आग लगती है कि आरक्षण इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे होना चाहिए? अरे केस तो पढ़ लो एक बार, ऑनलाइन अवेलेबल है फ्री में, अपने आईफोन खोल लो, ट्रोलो।
इतना ही शक है तो सरकार क्यों नहीं निकाल रही कास्ट सेंसस? सब क्लियर हो जाएगा तब कौन कितने पानी में है, सबका साथ सबका विकास है आखिर, फिर उसके हिसाब से पॉलिसी भी बना लेंगे। निकालो कास्ट सेंसस। ओके, पर अच्छा ही है नहीं हुआ, क्योंकि इसी से मिलता है हमें हमारी आज की पाखंडता नंबर चार। आगे बढ़ते हैं। पिछले दो दशक में अमेरिका के 50 में से 8 राज्यों के विश्वविद्यालयों में नस्ल आधारित दाखिलों को बैन कर दिया गया है और उसी के साथ ही ब्लैक्स और हिस्पैनिक छात्रों के नामांकन में भारी गिरावट हुई। इन राज्यों के विश्वविद्यालयों ने नए उपाय निकाले विविधता कायम रखने के लिए, एटलीस्ट प्रयास किए वहां, जैसे कि वाइट्स को जो विरासती प्राथमिकता मिलती थी उसे हटा दिया। पूर्व छात्रों के परिवार के लिए कोई खास नीति नहीं। क्या हम भारतीय ऐसे पारिवारिक रेफरेंसेस को हटाएंगे शिक्षा के संस्थानों से? जी हाँ, मैं भाई भतीजावाद की ही बात कर रहा हूं। आप जैसे फोन करते हैं, अरे मेरे भतीजे को एडमिशन दिला दो, मेरे बच्चे को एडमिशन दिला दो, अरे फोन करना बंद करोगे? क्या हम मैनेजमेंट कोटा को हटाएंगे अपने कॉलेजेस से? नहीं ना। तो हुई है हमारी पाखंडता नंबर पांच, पांच, पांच। काफी राज्य विश्वविद्यालयों ने आर्थिक सहायता, स्कॉलरशिप्स, प्रथम पीढ़ी के छात्रों के लिए विशेष नीतियां, कठिनाइयों के बावजूद स्कूल में अच्छे प्रदर्शन करने के लिए अतिरिक्त अंक तक दिए हैं। इन सब प्रयासों के बाद कुछ हद तक स्थिति बेहतर हुई है वहां। और यहाँ भारतीय सरकार ने छात्रों की रिसर्च स्कॉलरशिप्स पर हमला किया है। विश्वविद्यालय S C S T OBC students की आर्थिक मदद रोक रहे हैं। पाखंडता नंबर छह तो इस पे बनता है। तो आइए ताली बजाइए भारत सरकार और हमारी यूनिवर्सिटीज की। हाल ही में अमेरिका में एक रीसेंट रिपोर्ट में पाया गया कि ब्लैक्स और हिस्पैनिक छात्रों का प्रतिनिधित्व उनकी आबादी के अनुपात में अभी भी कम है। वहां भी विशेषज्ञों ने बोला है कि स्कूल लेवल पर शिक्षा का स्तर अच्छा ना होने से अल्पसंख्यकों को उच्च शिक्षा में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो बुनियाद पर शिक्षा का बेहतर स्तर और टॉप पर आरक्षण का साथ ही विकास की ओर ले जा सकता है समाज को। हम सब जानते हैं कि भारत में सरकारी स्कूल्स की हालत क्या है। कौन जाता है प्राइवेट स्कूल्स में? हम विरासती अधिकार प्राप्त जनरल। कौन जाता है सरकारी स्कूल्स में? वह दूसरे। पाखंडता नंबर सात। अमेरिका में सकारात्मक नीतियां और आगे बढ़ते हुए समाज के सभी पिछड़े वर्गों तक अब पहुंच चुकी है। 2014 में पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने एक कार्यकारी आदेश जारी किया जो केंद्रीय संगठनों को यौन अभिविन्यास या लिंग पहचान के आधार पर भेदभाव करने से रोकता है। और यहाँ सेक्शन 377 जाने का नाम ही नहीं ले रहा और ट्रांसजेंडर बिल अच्छे से आ नहीं रहा। तो हुई ना ये पाखंडता नंबर आठ सुप्रीम कोर्ट और संसद की।
और जब इन सभी आठ पाखंडताओं को एक साथ हम मिलाएं तो आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण पाखंडता मिलती है हमें। क्या कहा? योग्यता का मिथक? हाँ बिल्कुल सही, मिथ ऑफ मेरिट है हमारी आज की पाखंडता नंबर नौ। और इसी के साथ आज का एपिसोड खत्म। अगले एपिसोड में चर्चा होगी दक्षिण अफ्रीका की। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो शेयर जरूर करें। यदि और ऐसी वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि सबका साथ सबका विकास होना ही चाहिए।